Hello everyone, Aarti kitchen studio में आप सबका स्वागत है। तो आज हम बहुत ही अच्छा सा स्नैक बनाएँगे। ये बहुत चटपटा और बहुत ही टेस्टी बनता है। इसे हम चाय के समय ले सकते हैं या कभी छोटी मोटी भूख लगी तो इसे हम ले सकते हैं और इसे हम आठ पंद्रह दिन तक स्टोर भी करके रख सकते हैं। तो चलिए बनाते हैं, स्टार्ट करते हैं इसे बनाना। तो यहाँ हमने दो आलू ले लिए हैं, एक कटोरी बेसन ले लिया है, एक कटोरी गेहूँ का आटा ले लिया है, एक कटोरी कॉर्नफ्लोर ले लिया है। हमने ये तीनों चीज़ें ली है, आप चाहे तो इसमें मैदा भी मिला सकते हैं। यहाँ मैंने मसाले में सौंफ ले ली है, धनिया पाउडर है, जीरा पाउडर है, काली मिर्च है, चाट मसाला, हींग और ब्लैक सॉल्ट है। इसके बाद इसमें हमने इसमें अमचूर पाउडर ले लिया है, कसूरी मेथी, अजवाइन, हल्दी, मिर्च और नमक ले लिया है। तो इन सब मसालों को अब हम इसके साथ मिला लेंगे। अब यहाँ हमने बड़ा सा बर्तन ले लिया है, इसमें अब हम सामग्री डालेंगे। तो यहाँ मैंने कॉर्नफ्लोर डाल दिया है, गेहूँ का आटा डाल दिया है। अब यहाँ हम एक कटोरी बेसन डाल देंगे। इसके बाद इसमें हम ये मसाले डालेंगे। यहाँ हमने अजवाइन डाल दिया है, हल्दी डाल देंगे, मिर्च डाल देंगे और ये अमचूर पाउडर इसे भी डाल देंगे और मेथी को हम थोड़ा क्रश करके डालेंगे। और साल्ट अपने टेस्ट के हिसाब से डालेंगे। अब यहाँ हम इन मसाले जो लिए हैं, सौंफ, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, हींग, ब्लैक साल्ट, काली मिर्च पाउडर और चाट मसाला, उसे डाल दिया है। अब यहाँ हम आलू ले लेंगे और आलू को अब किस लेंगे इसमें।
यहाँ आलू हमने कस कर लिए हैं इसमें। अब इसे हम मिला लेंगे। हमें इसे ऐसे ही मिलाना है, अभी पानी नहीं डालना है। हमने यहाँ सोडा का भी उपयोग नहीं किया है और अभी ऑयल भी नहीं डाला है, क्योंकि आलू डाले हैं, आलू ज़्यादा है यहाँ तो वैसे भी एक खस्ते बन जाते हैं। तो अभी हम इसे ऐसे ही मिला लेंगे और ये ऐसे ही मिल जाएगा, क्योंकि आलू ज़्यादा टाइट नहीं है, गिल्ले वाले आलू हैं ये, तो इसमें मुझे पानी की ज़रूरत नहीं पड़ी। तो देखिए, इसे ज़्यादा हमें गिल्ला भी नहीं करना है, इसी को ऐसे ही गूँथना है, कड़क ही रखेंगे इसे। तो अब ये हमारा डो बनके तैयार हो चुका है। अब हम इसे बनाना स्टार्ट करेंगे। ज़्यादा देर इसे नहीं रखेंगे हम, क्योंकि इसमें नमक है तो वो गिल्ला हो जाएगा। अब इसे हम बनाना शुरू कर देंगे। हाँ, मैंने लास्ट में एक चम्मच ऑयल डाल दिया था। यहाँ हम ऐसे लोई ले लेंगे एक, और इसे हम हाथों से ही बनाएंगे, ऐसे ही फैला देंगे उंगलियों से मठली जैसे, और बस इसे ऐसे दबाते हुए पूड़ी जैसे बना लेंगे और हम इसे इससे ऐसा दबा देंगे तो ये हमारी फूलेगी नहीं। फिर से देखिए, ऐसे कर लेना है इसे और बस ऐसे बना लेना है और फोक की सहायता से इसे बस डिज़ाइन कर देना है, तो उससे फूलेगा नहीं। बस इसे दबा दिए और रख दिए। इसी तरीके से हम पूरे बना लेंगे। तो ये हमने थोड़े बहुत बना लिए हैं। तब तक हम यहाँ तेल गर्म करने रख देंगे अब, और तेल थोड़ा गर्म हो जाएगा उसके बाद हम इसे फ्राई कर लेंगे। एकदम तेज़ तेल नहीं रहना चाहिए, इसे धीमी आंच में ही तलना है हमें, ताकि ये अंदर से खुसखुसी बने। तो ये इस तरीके से हमें इसे तलना है।
तो इसे हमने मीडियम आँच में तला है और इसे धीरे धीरे पलटाते गए हैं दोनों साइड। तो ये अब हमारे तल चुके हैं। अब इसे हम निकाल लेंगे। उसके बाद हम दूसरी बार भी डाल देंगे। तो देखिए इस तरीके से ये बन चुके हैं और ये बहुत टेस्टी बनते हैं। इसमें हमने आलू डाला है, इससे बहुत ही इसका स्वाद बढ़ गया है। और शाम की चाय के साथ आप इंजॉय कीजिए। और कैसी लगी आज की हमारी रेसिपी कमेंट्स करके बताइए। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।